अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बिल आइकन को दबाना ना पूरे नमस्काल दोस्तों अन्बॉक्स में आप सभी को स्वागत है दोस्तों मुगाइल फॉन पे गेम खिलना तो आप सभी को पसंद होगा और paid game को free में खिरते हैं दोस्तों कितना अच्छा हो कि हमें सभी game free में मिल जाए चाहे वो game Android का हो चाहे वो game playstation का हो चाहे वो game PC का हो वो भी बिल्कुल official तरीके से तो दोस्तों इस वीडियों बात करने वाला आप किसी playstation और PC पे चलने वाले game को अपने mobile phone पे कैसे चला सकते हैं और उसके लिए आपके mobile phone पे 1GB RAM होना जो और ही तब ही ये trick आपके mobile phone पे काम करेगी तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना होगा प्लेश्टोर पे और सर्च करना होगा पीपी, एसस, पीपी और उस application को डाउनलोड करना होगा डाउनलोड करने के बाद आपने home page पी आप बापस आजएगे उसके बाद UC ब्राज़ोर को ओपन कीजिए और इस website पे आजाईए लिंक आपको डिस्स्रीशन में मिल जाएगा दोस्तों इस website पे आपको ऐसे बहुत सारे गेम मिल जाएगे जो आपने PC और PlayStation पे खेला करते है तो दोस्तों मैं इस website डाउनलोड करता हूँ PC का बहुत फेमस गेम God of War गेम को डाउनलोड करने के लिए आपको गेम को सर्च करना होगा तो पहले मैं गेम को सर्च कर लेता हूँ सर्च करने के बाद मैं God of War का USA वर्जन को डाउनलोड करता हूँ क्योंकि मुझे इसमें English Language मिल जाएगा डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे नीचे ना होगा और डाउनलोड God of War पे क्लिक कर देना होगा उसके बाद आप God of War के पेज़ पहुँच जाएंगे उसके बाद आपको दुबाला से डाउनलोड God of War पे क्लिक करना होगा मैंने इसे पहले से ही डाउनलोड कर रखा है इसलिए मैं दुबारा से इसे डाउनलोड नहीं करूँगा डाउनलोड हो जाने के बाद अपने eXpile Explorer में आप चले जाएए और वहाँ डाउनलोड फोल्डर को ओपन कीजिए ओपन करते के साथ आपको God of War का जीप फाइल में लेगा उसे आप स्ट्रेट कर लीजिए eXpile Explorer के मदद से स्ट्रेट करने के लिए आप God of War को सेलेट कीजिए और फिर अप्शन में जाके स्ट्रेट पर क्लिक कर दीजिए तो यह आप से स्ट्रेट का उप्शन पुछेगा फिर आप इसे स्ट्रेट कर पाएंगे स्ट्रेट होने के बाद अपने होमपेज पर आप आपस आजेगे और ओपन कीजिए PPSSPP को दोस्तों उसे ओपन करते के साथ आपको इस तरह का एक इंटरफिस देखने को मिल जाएगा दोस्तों इसे ओपन करने के बाद आपको उसी फोल्डर में जाना होगा जहां पर आपने इस गेम को स्ट्रेक्ट किया हो फिर एजंपल मैंने गौड ओफ और को डाओन लोड में श्ट्रक्त कियa थर और इस जांख मैं दाओन्लोड में जाऊंगा उसकी बाद मैं गौड ओब आपको पर क्लिक कर दूँगा फिर मुझे गौड ओफ और का आअइकोन देखने को मिल जाएगा फिर मैं उसके बाद उस आइकॉन पर क्लिक कर दूँगा तो मेरा गेम स्टार्ट हो जाएगा दोस्तो आप देख सकते हैं कि एक पीसी में चलने वाला गेम मेरे मुगाल फोन पर काफी आसाने से चल रहा है इसी तरह से बहुत सारे गेम डाउनोड कर सकते हैं और प्ले कर सकते हैं तो दोस्तो उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई हो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक सेर और सब्स्राइब करना नहीं भूलिएगा मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में